हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आर के क्लासेस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम कहानी और उसके तत्वों के बारे में बात करेंगे। तो कहानी गद्य साहित्य की महत्वपूर्ण विधा है। साहित्य के रूप होते हैं, जैसे गद्य होता है, पद्य होता है। पद्य के अंदर पद होते हैं, कविता, श्लोक, ये गद्य के अंदर पद्य के अंदर आते हैं। तो कहानी जो है वो गद्य साहित्य की एक महत्वपूर्ण विधा है। आधुनिक साहित्य में कहानी एक लोकप्रिय विधा मानी जाती है। इसका कारण यह है कि आकार में लघु होती है, कहानी छोटी होती है और मनोरंजन के साथ साथ कोई ना कोई संदेश भी देती है कहानी। संस्कृत तथा हिंदी में कहानी के लिए आख्यान, आख्यानिका, उपाख्यान, कथा, गल्प आदि शब्दों का प्रयोग मिलता है। तो संस्कृत और हिंदी में कहानी के चार अलग अलग नाम हैं, इससे भी ज़्यादा ही हैं। तो लेकिन जिस रूप में आज कहानी का प्रचलन है वह पाश्चात्य साहित्य की देन मानी जाती है। आज जो हम कहानी हमें मिलती है वे जो पाश्चात्य साहित्य है, वेस्टर्न कल्चर की देन मानी जाती है। कहानी की यदि कहानी की हम बात करें तो वो बहुत ही पुरानी है। संसार की सभी भाषाओं के साहित्य का प्रारंभ कथानक में ही था। संसार के सभी धर्म ग्रंथों में कहानियाँ मिल जाती हैं, परंतु प्राचीन साहित्य में से आज का कहानी साहित्य काफ़ी भिन्न है। तो प्राचीन साहित्य की कहानियाँ और अब की जो कहानियाँ हैं उनमें हमें डिफरेंस मिलता है। अब कहानी के संदर्भ में विद्वानों ने अलग अलग परिभाषाएं दी हैं। उदाहरण के लिए गुलाब राय ने वर्तमान कहानी को खद्दर का सूट कहा है। इसका मतलब यह है कि कहानी की सामग्री तो देसी है लेकिन उसकी काट छाट विलायती ढंग की है। हेनरी हडसन ने क्या कहा है, कहानी कला का एक खंड है और उसके मूल्यांकन का आधार उद्देश्य तथा प्रभाव की एकता है। ब्रैडर मैथ्यू के अनुसार कहानी के बारे में बात करते हैं, कहानी एक पात्र की घटना से संबंधित विभिन्न गतिविधियों का चित्रण करती है। लेम्सलिन के अनुसार कहानी एक प्रमुख पात्र के जीवन में संक्षिप्त तथा नाटकीय परिवर्तन का प्रतिनिधित्व करती है। इसके बाद डॉक्टर श्याम सुंदर दास क्या कहते हैं कहानी के बारे में, आपको एग्जाम में कम से कम दो डेफिनेशन जरूर याद करके जानी है। अरण्यिका का निश्चय, लक्ष्य या प्रवाह को लेकर लिया गया नाटकीय आख्यान है। प्रेमचंद के अनुसार गल्प एक ऐसी रचना है जिसमें जीवन के किसी अंग या किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का उद्देश्य होता है।
अज्ञेय के अनुसार छोटी कहानी सूक्ष्म दर्शन यंत्र है, जिसके नीचे मानवीय अस्तित्व के दृश्य खुलते हैं। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि कहानी में जीवन को किसी एक अंश या मनोभाव को कथा के माध्यम से मनोरंजक तथा कौतूहलवर्धक शैली में लिखा जाता है। अब हम बात करते हैं कहानी के क्या-क्या तत्व होते हैं। तो कहानी के अंदर छह तत्व होते हैं। पहला है कथानक, जिसको कथा वस्तु बोलते हैं या स्टोरी। दूसरा है पात्र, चरित्र, चित्र। तीसरा है संवाद, कथोपकथन। चौथा है देशकाल या वातावरण। पांचवा उद्देश्य, भाषा शैली। तो देखिए, सबसे पहले क्या होता है, कहानी की कोई ना कोई स्टोरी होती है। स्टोरी होगी तो उसमें कुछ ना कुछ पात्र भी होंगे, उनका कुछ ना कुछ चरित्र भी होगा, फिर वे आपस में बातचीत भी करेंगे। कहानी में जो स्टोरी होगी उसमें कुछ ना कुछ माहौल भी होगा, कहानी का कोई ना कोई उद्देश्य भी होगा, उसकी कोई भाषा भी होगी। सबसे पहले देखते हैं कथानक, कथा वस्तु को। कथानक किसी कहानी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है। कहानी का जो कथानक है, मीन्स स्टोरी आप मान सकते हैं, संक्षिप्त होना चाहिए, नहीं तो ज़्यादा बड़ा होगा तो सुनने वाला बोर हो जाएगा। इसमें विस्तार का स्थान नहीं है। कथानक कहानी का चुनाव जीवन के किसी भी पक्ष से करता है। कथानक को तीन भागों में बांटा जा सकता है, आरंभ, विकास, अंत। तो शुरुआत, कोई भी स्टोरी उसकी शुरुआत होती है, फिर बीच में उसका विकास होता है और लास्ट में उसका अंत हो जाता है। तो जो प्रारंभ है वो आकर्षक होना चाहिए, कहानी की जो शुरुआत है वो आकर्षक होनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं पात्र और चरित्र चित्रण। उपन्यास की अपेक्षा कहानी के पात्रों की संख्या कम होनी चाहिए। इसमें पात्रों के जीवन के किसी एक पहलू का उद्घाटन किया जाना चाहिए। कुछ ऐसी कहानियों को भी लिखा जाना चाहिए जिसमें केवल एक या दो पात्र होते हैं। फिर भी कहानीकार को कहानियों के पात्रों की चारित्रिक विशेषताओं का उद्घाटन करना चाहिए। कहानी के पात्र हमारे जैसे हाड़ मांस के सजीव होने चाहिए, साथ ही पात्र कठपुतली न होकर गतिशील होने चाहिए। तो पात्र हाड़ मांस मीन्स हमारे जैसे सजीव होने चाहिए और जो पात्र है वो ये नहीं होना चाहिए कुछ एक्टिविटी ही ना करे, कठपुतली नहीं होने चाहिए, उनमें क्या होनी चाहिए, गति होनी चाहिए। इसके बाद कथोपकथन, जिसको संवाद बोलते हैं, कहानी का तीसरा महत्वपूर्ण तत्व है।
संवाद जहाँ एक और घटनाओं को गति प्रदान करते हैं, वहीं दूसरी ओर पात्रों के चरित्र पर भी प्रकाश डालते हैं। पात्रों, पात्र जो है जैसा संवाद करेंगे वैसे ही उनका चरित्र होगा। लेखक प्राय संवाद द्वारा ही अपनी बात कहता है। कहानी के जो संवाद है वो पात्रों के हिसाब से पात्र अनुकूल होने चाहिए, भाव के हिसाब से भी भावानुकूल होने चाहिए। लंबे लंबे संवादों का कहानी में स्थान नहीं होना चाहिए। यदि ये कथोपकथन सरल और संक्षिप्त हो तो सोने पर सुहागा वाली जो उक्ति है वो चरितार्थ हो जाती है, क्योंकि इससे कहानी को एक गति प्राप्त होती है। इसके बाद अगला पॉइंट आता है देशकाल या वातावरण। पहले बताया जा चुका है कि कहानी का कलेवर बड़ा ही संक्षिप्त होता है, इसमें देशकाल के विस्तार के लिए कोई स्थान नहीं होता। कहानी में वर्णित जीवन या घटना को समझने के लिए परिस्थितियों की योजना जरूरी है। कहानी में वातावरण दो प्रकार का हो सकता है, भौतिक और मानसिक। भौतिक वातावरण के अंतर्गत वन, पर्वत, नदी, बाजार, गली मोहल्ले आदि का वर्णन होता है, लेकिन मानसिक वातावरण के अंतर्गत पात्रों के मन स्थिति का चित्रण होता है, जो मन स्थिति है उसका चित्रण होता है। इसके बाद अगला पॉइंट है उद्देश्य। अन्यंत्र यह बताया जा चुका है कि साहित्यकार की रचना सो उद्देश्य होती है। कहानीकार कार जो होता है वो केवल पाठकों का मनोरंजन ही नहीं करता, बल्कि मानव हृदय के उदात्त भावों को भी जागृत करता है। भारतीय विद्वानों का कहना है कहानी का उद्देश्य पाठकों को रसमग्न करता है। कहानी का जो उद्देश्य है वो पाठकों को रसमग्न करता है, लेकिन पाश्चात्य विद्वान इसे सहमत नहीं है, इससे सहमत नहीं है। उनके अनुसार व्यष्टि को समष्टि में लीन करना ही कहानी का उद्देश्य है, लेकिन कला जीवन के विचारधारा का समर्थन करने वालों का कहना है कि कहानी मानव जीवन के महान सत्य का उद्घाटन करती है और उसके सुख दुख का यथार्थपरक वर्णन करती है। इसके बाद अगला पॉइंट है भाषा शैली। भाषा शैली भाषा शैली का संबंध अभिव्यक्ति पक्ष से है। प्रत्येक कहानीकार की अपनी भाषा शैली होती है, यही उससे अन्य अन्य जो कहानीकार हैं उनसे अलग करती है। इसे हम अभिव्यक्ति पक्ष भी कह सकते हैं, लेकिन इतना निश्चित है कि कहानी की भाषा शैली सुबोध, सरल, सरस, सजीव और रोचक होनी चाहिए।
प्रभावात्मकता गुण को उत्पन्न करने के लिए कहानी में हास्य, व्यंग्य, मुहावरों, लोकोक्तियों की भी योजना की जा सकती है। कहानी की भाषा जितनी सरल और सुबोध होगी, वह उतनी ही प्रभावशाली होगी। मुंशी प्रेमचंद की कहानियाँ इसी तथ्य को चरितार्थ करती हैं। अब हम बात करते हैं कहानी की विशेषता क्या होती है। तो कहानी की निम्नलिखित विशेषताएं होती है। पहली विशेषता है आकार छोटा होना चाहिए कहानी का, एक घंटे या एक बैठक में पढ़ी जा सके ऐसी कहानी होनी चाहिए। मानव जीवन की किसी एक छोटी सी घटना या प्रसंग पर आधारित होनी चाहिए, परंतु इसमें थोड़ी बहुत कल्पना भी चल सकती है, इसका भी समावेश होना चाहिए या होता है। कहानी मनोरंजक और जिज्ञासा के तत्व इसके अंदर होने चाहिए कहानी के अंदर। अंत जो है प्रभावपूर्ण होना चाहिए कहानी का, और अपने आप में कहानी पूरी होनी चाहिए, इसका कोई ना कोई लक्ष्य होना चाहिए। कहानी की जो भाषा है सहज, सरल, पात्रानुकूल होने चाहिए। कहानी में आदर्श तथा यथार्थ का समन्वय अवश्य होना चाहिए और कहानीकार पात्रों की चारित्रिक विशेषताओं का उद्घाटन अवश्य करना चाहिए कहानीकार को। तो इस वीडियो के अंदर हमने कहानी क्या होती है, कहानी की क्या इसके तत्व होते हैं, इसकी क्या विशेषता होती है, इसके बारे में बात की है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।